तो अच्छी और सची खबर में सबसे पहले बाद दुनिया के सबसे उचे रेल ब्रिच की जिस पर एक दिन पहले ट्रेन का ट्रायल रन हुआ है जो पूरी तरह से सफल रहा इस बात की जानकारी खुद रेल मंत्री अश्विनी वैशनव ने सोशल मीडिया के जरिये दी जिसक तरह से इस रूट पर ट्रेन आपरेट होनी शुरू हो जाएगी जिसका सबसे जादा फायदा घाटी के लोगों को और सेना को होगा दुनिया के सबसे उचे रेल ब्रिज पर जब पहली बार ट्रेन का सफल ट्राइल किया गया तो ट्रेन में सवार रेलवे कर्मचारियों की चेहरे खुशी से खिल उठे ये एक सपने के साकार होने की खुशी है ये इन कर्मचारियों की दिन रात की कड़ी मेहनत का नदीजा है जिसके चलते पहले 16 जून को इलेक्ट्रिक इंजन का ट्राइल सफल रहा और अब मेमो ट्रेन को चिना ब्रिज पर दोड़ाये गया खुशल मीडिया एक्सपर कुछ तस्वीरे शेयर करते हुए ट्राइल के सफल होने की गुड ड्यूज देश के लोगों को भी बताया गया कि इस दौरान मेमो ट्रेन की रफ्तार 40 किलो मीटर पते घंटा रही और ये 46 किलो मीटर लंबे रूट पर 9 सुरंगों से होकर गुजरी संगलदान रेलवे स्टेशन से ट्रेन निकली और रियासी तक ये पहुची और रियासी स्टेशन पर जब ये ट्रेन पहुची तो वहाँ पर लोगों ने इस ट्रेन का काफी स्वागत किया और जो सबसे दिल्चस्प बात है वो ये है कि ये जो ट्रेन है विश्व के सबसे उचे रेल पुल पर भी गुजरी जो की चिनाब नती पर बना है और बताया जा रहा है कि जल्दी ही अगले दो हफ़ते तक रियासी जिले से बिलकुल कश्मीर घाटी की तरफ रेल सेवा जो है वो शुरू हो जाएगी और अगर हम इस पूरे प्रोजेक्ट की बात करें यानि कि उदंपूर श्रीनगर बारा मुला का जो ये प्रोजेक्ट है इसमें भी अब मात्र 17 किलोमेटर का ही स्ट्रेच बचा है यानि कि कट्रा और रियासी के बीच का 17 किलोमेटर का स्ट्रेच बचा है जब ये स्ट्रे का एक शांदार शहकार है जिसे चिनाफ दंदी के ऊपर बनाया गया है हर मौसम में कश्मीर घाटी को देश के दूसरे हिस्सों से जोडने के मकसद से साल 2003 में सरकार ने इस रेल्वे ब्रिज को बनाने का पैसा लिया था 2009 तक इस ब्रिज को बनकर तयार होना था हलांकि ऐसा हो नहीं पाया मगर अब करीब दो दशक की कड़ी मेहनत के बाद ये ब्रिज बनकर आखिरकार तयार है ऐसे में इस एहम प्रोजेक्ट से जुड़े लोग अपनी मेहनत के सफल होने पर खुश होने के साथ साथ बहुत गौर्वानवित भी महसूस का रही है बहुत सारे इंजिनियर्स अपने लेवर्स और अधिकारी कंसल्टेंट डिजाइनर ने अपना बहुत कुछ दिया है और आने पर बहुत खुसी की बात है और लोग बहुत खुस हैं यासी के लोग खूस हैं, बकल के लोग खूस हैं, कोडी के लोग खूस हैं, दुगगा के लोग खूस हैं, संगलदान के लोग खूस हैं, सभी लोग खूस हैं. उधमपूर श्रीनगर बारमूला रेल लिंक प्रोजेक्ट के तहट इस रेलवे ब्रिज का निर्बान किया गया है जिसे बनाने में करीब 1486 करोड की लागत आई है और ये कई ऐसी खुबियों से लेस है जो रेलवे के दूसरे फुलों में देखने को नहीं मिली ये दुनिया का सबसे उंचा स्टील आर्च ब्रिज है जो परिसके आईफिल टार से भी 35 मीटर उंचा है आईफिल टार की उंचाई 330 मीटर है जबकि चनाव ब्रिज 369 मीटर उंचा है इस पुल को मजबोती देने के लिए इसमें 25,000 मिट्रिक टन स्टील का इस्तिमाल हुआ ह साथी से जोडने के लिए विश्विस्तर की वेल्डिंग का इस्तमाल किया गया है ताकि ये रिक्टर स्केल पर आठ की तेवरता वाले भुकम और 220 किलो मीटर प्रतिघंटा तक की रफ्तार वाली हवाओं को भी आसानी से सहपाए बड़ी बात ये है कि ये ब्रिज 17 पिलर् पिलर्ड का ये जो पूरा ट्रैक ही है जो टॉनल मुझे लगता है काफी संखे में टॉनल ये एक अपने अपने मार्वल है प्राउट मोमेंट हमारे लिए यह है कि हमारे इंजिनियर्स ने इतना बड़ा मार्वल क्रेट किया है आज जैसे आपके एक साथई मुझे कह रहे happiness स्मृद्धी लेके आएगा खबर ये है कि बहुत जल्ड ही railway safety commissioner इस rail route का जाइज़ा लेने वाले हैं तब तक बाकी बचेकान को भी पूरा कर लिया जाएगा उम्मीद ये जताई जा रही है कि इस route पर 30 जून से train operate कर सकती है जमू से सुनील जी भट के साथ गुरून पोट गुड़िस तुड़े चलिए बात कर लेते हैं मौसम की करीब एक महीने से भीशन गर्मी का सामना कर रहे दिली अन्सियार के शहरों में आज बारिश देखने को मिली जिसके चलते तापमान में तीन से चार डिगरी की किरावट आई और लोगों ने राहत की सांस ली मौसम वभात का कहना है कि अब देश के जादतर हिस्सों में हीट वेव का प्रभाब नहीं है लेकिन कल से फिर उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में तापमान में मामूली वढ़ोतरी देखने को मिल सकती है लंबे वक्तबा दिल्ली एंसियार के शहरों पर मौसम महरबान हुआ और आज आस्मान से बारिश की बूंडे राहत बनकर बढ़ सी आज सुभर से ही मौसम करवण बदल रहा था कभी दोग तो कभी च्छाओं देखने को मिल रही थी मगर दोपहर होते होते आचानक मौसम बदल गया आस्मान में काले घने बादल चा गए ठंडी ठंडी हवाई चनने रगी और फिर जमा जम बारिश ने दिल्ली एंसियार के शेहरों को भी गो दिया दिल्ली एंसियार में हुई जमा जम बारिश से लोग को प्तचंड गर्मी से एक बार फिर से राहत जरूर मिली है बुद्वार रात को भी हलकी पुहार हुई थी उसके बाद गुरुवार के सुबा लगबग 5 डिगरी की गिरावट देखी गेती ताफमान में लेकिन गुरुवार को बारिश के उमीद थी जो की नहीं हुई लेकिन गुरुवार की शाम दिल्ली एंसियार में जबर्दस बारिश हुई है इससे लोग को राहत जरूर मिलेगी मुसम विभाग का नुमान है कि दिली एंसियार में मानसून 30 जून के बाद एंट्री लेगा, मतलग दिली एंसियार वालों को 30 जून के बाद ही गर्मी से पूरी तरह से राहत मिल पाएगा ये बारिश ऐसे समय हुई है जब महीने भड़ से दिली एंसियार के लोग भीषन गर्मी का सामना कर रहे थे ऐसे में आज जब बादल बड़ से तो लोगों के जहरे खुशी से खिल उठे और उन्होंने राहत की सांस ली तस्वीरे इंडिया केट के पास कर्तव पत से आई हैं जहां बीते कई दिनों से गर्मी के कारण की ने चुने लोग ही भूमने पहुँच रहे थे लेकिन आज दुपहट जैसे ही मौसम सुहाना हुआ पूरा कर्तव पत लोगों से भर गया कोई दोस्त और रिष्टेदारों के साथ यहां मौज मस्दी करने पहुचा तो कोई परिवार संग सुहाने मौसम का आनन उधाने के लिए आया परिवार के साथ यहर को आगया और बहुत अच्छा मौसम है राहत का तो सर मत पूछिए जो दो तीन दिन पहले जो था मौसम उसके इसाफ से आज का मौसम बैस्ट है मौस्ट पिछले महीने भर के बाद ऐसा लगया कि आज बाहर निकलने का थोड़ा सा समय मिला नहीं तो घर के अंदर और घर से बाहर तो निकलने का बिल्कुल एधा टेंपरेचर गर्मी बहुत जादा कुछ लगा कि आप निकलने का समय मिला बारिस आई ठंडा मोसम मिला तो निकले इंजोई कर रहे हैं बहुत सार बहुत कहते रहे हैं कम से कम 45-50 डेज बाद ऐसा लगागी घर से बाहर निकलना चाहिए हालगि ये बारिष मानसून वाली नहीं है बलकि ये बारिष बेस्टन डिस्रबेंस के असर से गही है जिसकी संभावना मौसम विभाग में एक दिन पहले ही जताई थी और आज मौसम विभाग का ये अनुमान पूरी तरह सच साबित हुआ आज हुई इस बारिश से तापमान में 4-6 दिगरी के किराबट डर्ज की गई है हाला कि कल से फिर तापमान में मामूली वर्भुत्री देखने को मिल सकती है लेकिन सीवियर हीट वेव जैसी संभावना से मौसम विभाग ने इंकार किया है अभी हीट वेव का स्थिती पूरा नौर्थ इंडिया से ही काफी कम हो चुकी है कल हमारा हीट वेव करेंध के बेसेश के हीट वेव का जो रिपोर्ट मिला है वो एक दो अलाका उत्तरप्रदेश का छोड़ के बाकी पूरा देश में ही हीट वेव का कोई रिपोर्ट नहीं आया यह पे astronomy नौर्फ वेस्ट इंडिया में यह हुआ है एक strong western disturbance आने के कारण से जिसके चलते अरबियन सी से moisture आपका नौर्थ विस्ट इंडिया के तरफ आ रही है जिसमें बादल बन चुकी है कई इलाके में बारिश भी हुई है और ये बादल के कारण से temperature चार से छे डिग्री ड्रॉप हो चुकी है सारा देश heat wave से निकल चुकी है मौसम विभाग के अनुसार मौनसून के अभी दिल्ली पहुँचने में थोड़ा वक्त बागी है लेकिन बीते कुछ दिनों से सुस्त पड़ा मौनसून अब देश के पूर्वी और पश्टिमी राज्जियों में रफ्तार पकड़ चुका है और तेजी से आगे बढ़ रह है इस्टरिली फ्लो स्केंटन्होरी है साओस से मौनसून का जो इस्टरिली फ्लो बंगाल की खारी से नॉर्फ बढ़ इस्टैन्ध एंडिया के तरफ जाती요 वो स्केंथ होने कि कारएन से हमारा आज भी मौनसून अद्वांस हो चुकी है आपका महराश्टर का जो बाकी हिस्से थे और इस्ट मद्यप्रदेश चतीजगर का काफी इलाका उरिश्या गैंजिटिक बेस्बिंगॉल जहारखन पिहार इन सभी राज्यों में मौनसून काफी अद्वांस कर चुकी है आगे भी हमारे उम्मीद है कि इस्ट का जो अंश है याने और वेस्ट में भी जैसे आपका गुजरात, मद्यप्रदेश, चतीजगर और आपका मद्यप्रदेश, उत्तर प्रदेश इन सभी राज्यों में अभी मौनसून अडवांस का स्थिती संभव है अगले तीन से चार दिन में उदर उत्तराखंड और हिमाचर प्रदेश जैसे पहाडी राज्यों में भी मौसम का मिजाज बदल चुका है अब वहाँ जुल्जाने वाली गर्मी की बजाए बारिश देखने को मिल रही है जिसके चलते बड़ी संख्या में परेटक भूमने फिरने के लिए फिर से पहाडों का रूप कर रहे हैं और अबात आस्था के मार्क पर सुविधाओं के साथ की कर लेते हैं दसमई से चारधा मियात्रा चल रही है महस बैयालिस दिन में रिकॉर्ड 24,60,000 से जादा श्रधालू दर्शन कर चुके हैं जिन में सिर्फ 10,00,000 श्रधालू तो केदारना धाम पहुँच चुके हैं श्रधालू की बड़ती संख्या में सरकार की तरफ से दी जा रही सुविधाओं का भी बड़ा योगदान है उत्राखन की पुषकर सिंग धामी सरकार हर स्तर पर लगातार ये कोशिश कर रही है चारधाम यात्रा पर आने वाले श्रधालू को किसी तरह की कोई परिशानी ना हो इसके लिए चारधाम यात्रा के शुभारम से पहले ही यात्रा पर पेजल से लेकर ठहरने और खाने पीने का प्रबंधन कर दिया गया था जिसके वज़े से कई घंटों के सफर के दौरान शुधालूं को कम दिक्कत होती है चारधाम केदारनाथ, बधरिनाथ, गंगोत्री और यमनोत्री पर शुधालूं के संख्या को देखते वे सुविधाओं को बढ़ाया जा रहा है और इसी कड़ी में आपको बता दे कि केदारनाथ धाम में प्रिशासन की तरफ से एक बड़ी LED TV लगाई गई है जो ठीक मंदिर के सामने ही लगा दी गई है इस LED TV के लंबाई 10 स्पीट और 14 बी स्पीट है जिस पर गौरी कुंट से केदारनाथ तक 16 किलोमेटर के लंबे पैदल मार्क के मौसम की जानकारी दी जा रही है LED TV पर बाबा केदार के धाम आने वालों शधालूं को वहां मौझूद रहने के दौरान खुद को कैसे स्वस्थ रखना है इसको लेकर भी ग्राफिक्स के जरीए उन्हें बताया जा रहा है भीर प्रबंधन के लिए केदार धाम पहुंचने वाले शधालूं को कतार में ही गर्वग्रिह तक जाने के जाज़त होती है इस वज़े से शधालूं को अपनी बारी के लिए लंबा इंतिजार भी करना पड़ता है इसी वज़े से समय समय पर टीवी पर बाबा केदार के भजन भी प्रसारित किये जा रहे है इसी एलेजी टीवी पर केदारनात मंदिर के इतिहास के बारे में भी जानकारी दी जा रही है आपको बता दे जिसे धाम का माहौल लगातार भक्ती में बना हुआ है चार धाम यात्रा में सबसे मुश्किल सफर केदारनात धाम के ही मानी जाती है इस धार्मी के यात्रा में सबसे जादा चुनौती पैदल मार्ग में ही आती है इस ट्राक में आमतोर पर 6-8 घंटे लग जाते हैं जातर यात्री सुभें ही यात्रा शुरू करते हैं ताकि वे दिन के समय ही केदारनाथ पहुंच सके ऐसे में सरकार और प्रशासन की भी कोशिश रहती है कि केदारनाथ आने वाले शुधालों के लिए सुविधाओं पर जादा से जादा फोकस हो मंदर प्रांगन में लगने से पहले वहां हाल में कोई और तरह की यात्री सुविधाओं को जोड़ा गया है जोकी गौरी कुण से केदारनाथ तक 16 किलोमेटर का लंबा पैदल मार्क टै करने वाले शुधालों के लिए बड़ी राहत की तरह साबित हो रही है चलते चलते ठक जाने पर वो उस पर बैठ कर आराम भी कर सकते हैं अगर लाइन आगे नहीं वड़ रही है तो इंतिजार कर सकते हैं इस समय हम कैदानाथ मंदीर परशन में मौझूद हैं आप देख सकते हैं कि कैदानाथ भगवान के दर्शनों के लिए तीर्थी आत्री की लंबी लाइन लगी वी है सुबह से ही तीर्थी आत्री यहाँ पर लाइन में लगकर बाबा कैदा के दर्शन कर रहे हैं तीर्थी आत्री को दर्शन करने में कोई दिक्कत नहों इस बार परशासन ने एक नहीं प्यास्ता शुरू किया है पहले बारिस और बर्फ बारी होने पर तीर्थी यात्रियों को लाइन में लगने भारी दिक्कत होती थी लेकिन इस बार यहाँ परसासन ने आस्तापत पर रेंस हेल्टर कर निर्मान किया है आप देख सकते हैं कि जो रेंस हेल्टर बनाए गए हैं इनके नीचे यात्री बारिस धूब ठंड से बच रहे हैं और लगतार दर्शन करते आ रहे हैं सबसे बड़ी बात कैदानाथ में इस बार यहाँ देखने को मिली है कि मंदिर 24 में से 23 घंटे खुला है अलगतार बाबा कैदार के दर्शन हो रहे हैं दोपर के समय सिर्क बारा से एक बज़े तक मंदिर बंध हो रहा है और उत्रखन के रूद्र प्रयाक जिले में मौजूद कैदारनाथ धाम को बारा जोतिर लिंगों में से एक माना जाता है जिसकी सबसे बड़ी विशेशता केदारनाथ मंदिर में इस थापिश शिवलिंग का स्वेंभू होना है शिव पुरान के मताबिक केदारनाथ में विराजमान स्वेंभू शिवलिंग की पूजा करने के बाद जो एकती जल ग्रहन कर लेता है उसे दोबारा जन नहीं लेना पड़ता है पौराने कथा के अनुसार देवी देवताओं ने असुरों से अपने बचाव के लिए देवों के देव महादेव से प्रात्ना की थी तब भगवान शिव बैल के रूप में प्रकट हुए इस बैल का नाम था कोडारम बैल में असुरों का नाश करने के शक्ती थी बैल के खुरों और सींग ने उनका नाश किया जिने प्रभू ने मंदाकिनी नदी में फ्हेंग दिया था इसी कोडारम बैल के नाम पर केदारनात का नाम पड़ा है शास्त्रों में ये भी जिक्र किया जाता है कि सबसे पहले के दार्णात मंदिर का निर्मान पांचो पांड़ो नी किया था लेकिन वो समय के साथ फिलुप तो हो गया इसके बाद आदी गुरु शंकराचारे जी ने इस मंदिर का फुनर निर्मान करवाया था मंदिर के कपाट साल के 6 महिने के लिए खुलते हैं और 6 महिने के लिए बंद रहे हैं चारदा मियात्रा पर आने वालों के लिए रेजट्रेशन करवाना जरूरी है बिना पंजी करन श्रधालू चारदा मियात्रा पर नहीं जा सकते इस पर हर देन रेजट्रेशन के लिए लिमिट तैक ही आ गया है जिसे अब ख़त्म कर दिया गया है कई हफतों तक मक्तों की भारी भीड को देखते वे अभी तक रेजट्रेशन लिमिट की वज़े से शद्धालों को काफी दिक्कत हो रही थी पंजीकरन के लिए आधी राद से ही शद्धालो लाइन में लग जाते थे ऐसे में अब पंजीकरन काउंटर्स पर शद्धालों के अनलिमिटर रेजट्रेशन की ववस्ता की गई है अब शर्धालूं के लिए सुभे 7 बजे से शाम 7 बजे तक काउंटर्स पर unlimited पंजी करन कराय जाने की विवस्ता की गई है और अब आपको उत्राखन के मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी के भक्ती भाव से जोड़ी तस्वीर हम दिखाते हैं सियम धामी ने पिथोरागड के पारवती कुंड के पास बैठ कर शक्ती पूजा की जो की आदी कैलाश की चोटी के पास 4,497 मीटर की उचाई पर स्थथ एक पवित्र कुंड यानि की जील है यहां की आध्यात्मिक्ता और सकारात्मक आभा बेजोड माने गई है आदी कैलाश के सामने बने पारवती कुंड को लेकर मानेता है कि यह पूरी दुनिया में दूसरी सबसे उची जील है यह वही स्थान है जिसको लेकर यह भी मानेता है कि यहां देवी पारवती ने अपने पुत्र गनेश को प्राप्त किया था इसलिए पवित्र परवत आदी कैलाश की यात्रा में भी पारवती कुंड का पौरानिक बहत्व है आपको बता दे कि अंतराश्टी युग दिवस के मौके पर पुशकर सिंग धामी इसी स्थल पर मौजूद थे और यहीं आपको बता दे कि कुछ समय पहले प्रधान मंत्री नारेंद्र मोधी भी पहुँचे हाला कि ये जो स्थान है काफी दुरगम है और उत्रा खंड सरकार लगतार कोशिश कर रही है जिस तरह से चारो धाम यानि कि गंगोत्री के दारनाथ बतरीनाथ में शधालू आते हैं और दर्शन करते हैं उसी तरह से आदी कैलाश और इस स्थान पर विथोरागड में लोग पहुँच सके और यहां भी देवी जाता है देख रहा है विनोद तुम जी एंटी पर आ रहे हो नहीं समझे रहा तो चलिए अब हम आपको समझाते हैं वेब सीरीज पंचायत के विनोद को तो आप जानते ही होंगे इस वेब सीरीज के पापुलर करलाकारों में से एक विनोद मतलब कि अशोक पाठक आज नेंदर दूबे ने देखी यह रपॉर्ट है इस समय हमारे साथ मौजूद है अशोक पाठक जी जो पंचायत का जो पाठ 3 है उसमें विनोद के किरदार में खुब सुर्खियां बटोरी हैं सबसे पहले तो आपको दो चीजों के लिए बदाई पंचायत 3 के लिए स्पेश सिस्टर मिडनाइट जो कान फिल्म फेस्टिवल में डिरेक्टर फोर्ट नाइट करके एक सेक्षन होता है उसमें वो फिल्म दिखाई गई उसका वर्ल्ड प्रीमियर हुआ और यह एक अदभुत बात थी मेरे लिए क्योंकि उसमें मैं मुखे भूमी का मैं हूँ मैं हूँ और राधिका जी है राधिका आपते है और मुझे लगता है राधिका आपते जितनी पहतरी नवी नेतनी हैं यह उनका सबसे अप तक का बेस्ट काम है इस फिल्म में सिस्टर मिडनाइट में तो यह अपने हाप में ये गदगद करने वाली चीज थी कि मतलब हम कान फिल्म जो हमें शिर्कत कर रहे हैं, मतलब ये खुशी का ही मौका है और मैंने कभी जिन्दगी में सोचा नहीं था कि मैं वहां तक, मतलब नहीं इमेजिन किया तायर कि मैं वहां होंगा और मेरी फिल्म वहां पे वर्ल्ड प्रीमियर होगा उसका और वहां देखी जाएगी, जहां प तो बड़ी कितने दिन थे वैसे कान में आप मैं चार दिन रहा है, मैं वहां पर, मतलब वह ऐसी दुनिया ही है, मतलब वह कह सकते हैं कि सिनेमा का एक तीर्थ स्थल है, मक्का मदीना कह सकते हैं, तीर्थ स्थल कह सकते हैं कि जो भी आर्टिस्ट हैं और चाहें जो भी सिनेम की पर दूरीया खुदुकर से बीचल कोशन 2 कोशनरमिना के वहाँ जकने के साथ आज you मुझे आज रचाएं तो बहुत पर सिनेंगा के दैड मिल्म कहीत है वहां मतलब देखना कीव Fast पंचायत तो दूसरा सीजन आया था तब वेवे में बहुत कुछ था क्योंकि उस टेम में वो किरदार बहुत है, लोगों ने बहुत पसंद किया, लोगों ने बहुत प्यार किया, इस बार नहीं यह हुआ कि फिल्म फेस्टिवल में शिर्कत हुई, वहाँ पर फिल्म दिखा है, यह सच में आपके जीवन में सबसे ज़्यादा क्या बदल गया इस सफलता के बार, मेरे जीवन में मतलब इश्वर पे मुझे और भरोसा बढ़ गया, कि जब आप बहुत लगन से और मेहनत से कोई काम करते हो ना, जिस चीज को पाने के लिए, वो चीज आपको मिलती ज जाएंगी और वो होगा, तो मैं अभी में सोचता हूं तो वो अभी ने कि वो सारी चीज आती ही रही और आ रही है, अब कभी गायक बनना चाहते थे, अब अगर कुछ अगर सुनाना हो, गुन गुनाना हो, एक आक लाइन भले वो पंचाज से ही संबंदी दे तो या आपक पर शुच्पन में गाता था कभी कभी स्टेज पे कि, दिल का सुना साज तराना धूंडेगा, तीर निगाहे नाज, निशाना धूंडेगा, अरे मुझका मेरे बाद, जमाना धूंडेगा, अला कि बहुत धुरा गा रहा हूं, लेकिन आप बले, बहुत दिखें नरूं पर शुप कामना है, और आप बने रहे हैं हमारे साथ, वीडियो जनलिस वहादत खान के साथ, दर्मेंद्र दूवे, गुद्निस टूज़े मुंबाई झाल